नमस्कार, आप देख रहे हैं REWA DARSHAN. मैं जीशान जावेद आपके साथ। महाराजा मार्तण्ड सिंह की प्रतिमा गोविंदगढ़ के पीपल चौराहे पर लगेगी। प्रतिमा पहुंची गोविंदगढ़। वर्तमान महाराज पुष्पराज सिंह ने गोविंदगढ़ परिषद अध्यक्ष को मूर्ति सौंपी। स्वर्गीय महाराजा मार्तण्ड सिंह, जिन्हें लोग अन्नदाता कहकर संबोधित करते थे, उनकी प्रतिमा गोविंदगढ़ के पीपल चौराहे पर उनके जन्मदिन 15 मार्च के दिन अनावरत की जाएगी। अन्नदाता की प्रतिमा को महाराज पुष्पराज सिंह ने उनके सबसे प्रिय स्थल गोविंदगढ़ के खखरी में गोविंदगढ़ नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष श्रीमती सोनी को सौंपते हुए REWA DARSHAN से बातचीत करते हुए बताया, इस मूर्ति को बनवाने वाली REWA किले की सीओ व नगर पालिका परिषद की अध्यक्ष श्रीमती सोनी से भी REWA DARSHAN ने बातचीत की। हम आपको बता दें, महाराज मार्तण्ड सिंह की प्रतिमा उसी कारीगर के देखरेख में बनी है जिसके मार्गदर्शन में स्वर्गीय गुलाब सिंह की प्रतिमा बनाई गई थी। यहाँ यह जान लेना भी ज़रूरी है, REWA नगर निगम क्षेत्र में भी स्वर्गीय महाराजा की प्रतिमा लगाई जानी है, जिसको लेकर काफ़ी दिनों से विवाद जारी है। ऐसे में गोविंदगढ़ ने पहल करते हुए एक मौका हमसे छीन लिया।
कहाँ से आई, इसका क्या प्रयोजन है, ये कहाँ लगेगी, विस्तार से।
विस्तार में मैं चाहूँगा कि जिन्होंने इस पे बहुत बड़ा काम करा है अलका जी ने, वो आपको बताएंगी। लेकिन ये लगभग आठ या नौ साल पहले हम लोग ने बनारस से बनवाई थी और बनाने वाले जो मूर्तिकार हैं वो वो व्यक्ति हैं जिन्होंने यहाँ पर भी जो महाराज गुलाब सिंह जी की मूर्ति लगी है उसका भी उन्होंने निर्माण करा था। और आपके जो किला में भी बड़े महाराज साहब की मूर्ति लगी है उसमें भी उन्हीं का हाथ था। तो हम लोगों ने ढूंढ के उस व्यक्ति को वहाँ से बुलाया, वृद्ध हो गए थे, उनके जो असिस्टेंट थे उन्होंने पूरी मेहनत की, कई एंगल से स्वर्गीय महाराज साहब के फ़ोटोग्राफ्स लिए गए, उनको दिए गए। तब आपको स्मरण होगा कि सड़क भी बिल्कुल अच्छी नहीं थी यहाँ से बनारस तक की। कम से कम नहीं तो दो साल तीन साल लगातार एक गाड़ी लेके इन लोगों को जाना पड़ता था। वहाँ जाकर मूर्ति, कभी एक गहने की बात आ जाए, कभी आँखों की बात आ जाए, कभी होठों की बात आ जाए, नाक की बात आ जाए, तो वो सब सारी चीज़ों में एक जो परफेक्शन आना चाहिए वो किस प्रकार से आए, उसके लिए कई चक्कर गौतम जी ने और अलका जी ने काटे वहाँ। और अंत में आज जो भाग्य लिखा है कि ये मार्च का महीना शुरू हो गया है। ग्यारह पंद्रह मार्च को महाराज साहब का जन्म तिथि है, मार्च का महीना भी शुरू हो गया है। गोविंदगढ़ उनकी सबसे, ये खखरी उनकी सबसे अति प्रिय जगह, गोविंदगढ़ उनकी पैदाइश की जगह, उस जगह पर हमारी बहन, हमारी पालिका अध्यक्ष जो है, उन्होंने जब मुझे लगभग एक वर्ष पहले आके कहा तो मैंने सहर्ष कहा कि मेरे पास मूर्ति पड़ी है, लेने वाला कोई नहीं, आप घर की हैं, गोविंदगढ़ घर का है, आप लोग पधारे हैं तो मैं बिल्कुल उसको निःशुल्क आपको दे रहा हूँ। मुझे आज बहुत खुशी हो रही है कि एक ऐसी जगह पर हम दे रहे हैं, एक ऐसी माटी में दे रहे हैं जिसका उनका एक अभूतपूर्व प्यार था, एक अभूतपूर्व रिश्ता था। तो ये बहुत खुशी की बात है। आगे अगर पूरी बातें होगी तो आपको ये अलका जी बता देंगी।
जी। की जो मूर्ति कहाँ से बनवाई, इसके लिए आपको कितनी मेहनत करनी पड़ी?
जी, वर्ष 2005-6 में हमारा गोविंदगढ़ का स्कूल खुला। अचानक से वर्ष 2008-9 के बीच में महाराज साहब ने बोला कि लेट महाराज साहब ने अपने पिताजी की मूर्तियाँ हर जगह लगाई हैं, मैं भी चाहता हूँ कि मेरे स्कूल में उनकी मूर्ति लगे। और उनकी ये इच्छा लेकर हम लोगों ने ढूंढना शुरू किया। पता ये चला कि महाराज गुलाब सिंह जी की मूर्ति जिन्होंने बनाई वो चुनार में रहते हैं। हम ढूंढते ढूंढते चुनार तक पहुँचे। अग्रवाल साहब हैं, उनका पेट्रोल पंप था वहाँ पर। उन्होंने असमर्थता जाहिर की। उन्होंने कहा कि मेरी उम्र नब्बे के ऊपर है, मेरे हाथ कांपते हैं, मैं बना नहीं पाऊँगा, पर चूँकि महाराज साहब ने आपको मुझ तक भेजा है तो मैं ये जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेता हूँ और आपको किसी तरह मूर्ति बनवा कर दूंगा। वो हमें बनारस लेकर गए। बनारस में मूर्तिकार को उन्होंने अपने से गाइड किया, वो पूरे टाइम बैठते थे जब मूर्तिकार बनाता था। और इस मूर्ति को बनने में लगभग डेढ़ साल लगे। डेढ़ सालों में हम लोगों ने छः से सात राउंड बनारस के काटे, कभी फ़ोटो लेकर, कभी सैंपल दिखाने महाराज साहब को, कभी उस ज़माने में तो व्हाट्सअप और ये सब भी नहीं होता था कि हम भेज सकें। तो इस तरीके से बड़ी मेहनत और बड़ी शिद्दत के साथ महाराज मार्तंड सिंह जी REWA पहुँचे 2009-10 के बीच। और जब पहुँचे तो महाराज साहब के मन में एक ख्याल आ गया कि नहीं नहीं, महाराज मार्तंड सिंह जैसी शख्सियत को एक छोटा सा कैंपस शोभा नहीं देता, हम किसी बड़ी जगह पर लगाएंगे। और इस तरह महाराज martand singh जी हमारी लाइब्रेरी में इतने सालों तक विराजमान रहे। अचानक से सोनी मैडम ने महाराज साहब से ये इच्छा जाहिर की कि हम लोग स्टैचू लगाना चाहते हैं यहाँ, और महाराज साहब ने ये स्टैचू आज उनको भेंट की है।
ये मूर्ति कहाँ लगेगी और आपके दिमाग में ये कैसे आया कि इनकी मूर्ति हमें लगानी चाहिए?
जब चौराहों के सौंदर्यीकरण के हमारे सारे प्रस्ताव पास हो रहे थे तो चारों जगह के लिए हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि अंबेडकर चौक में भीमराव अंबेडकर जी की लगाएंगे और संत कबीरदास चौक में एपीजे अब्दुल कलाम की की लगाएंगे और गोमती चौराहे में पंडित दीनदयाल जी की लगाएंगे। तो ये हमारा जो किला का एरिया था पीपल चौराहा, तो उसमें चूँकि ये किला का एरिया पूरा महाराज साहब का था, तो हम लोगों को विचार आया कि वहाँ पर हम लोग अपने अन्नदाता की मतलब महाराजा मार्तंड सिंह जूदेव की लगाएंगे। तो इसके लिए अब हमें चाहिए था कि बनाने के लिए उनका वो चाहिए था फ़ोटोज़, तो उसको लेकर हम गए सारे प्रस्ताव पास करके महाराजा जी के पास कि अगर हमको फ़ोटोज़ मिल जाएगी तो हम मूर्तिकार को दे पाएंगे बनाने के लिए। तो जब उन्होंने सुना तो उन्होंने कहा आपको कोई चिंता की ज़रूरत नहीं, मूर्ति बनी हुई है, जब आप चाहेंगी तब आपको मूर्ति मिल जाएगी। तो फिर हमने पेडिस्ट्रियल का एस्टिमेट बनवाया और उनका टेंडर लगाकर अब निर्माण कार्य नब्बे प्रतिशत पूरा हो चुका है। अब मूर्ति को स्थापन करना है।
तो क्या ये माना जाए महाराज साहब के जन्मदिन के दिन ही इस मूर्ति का अनावरण हो सकता है?
अगर आचार संहिता नहीं लगी और यदि उसमें कोई यह नहीं है कि मूर्तियों का अनावरण हो में, अगर शायद अभी हमने सुना है जो देवेंद्र जी मूर्ति के लिए बता रहे हैं क्या मूर्तियों के अनावरण के लिए शायद नहीं है कोई बॉन्ड, यदि ऐसा है तो हम उनके जन्मदिन के दिन अनावरण कर देंगे।